सत्ता और जंता के बीच में हैं क्योंकि जंता, मद्द प्रदेश की जंता त्रस्त है यहां रहने वाले जो लोग हैं, यहां के जो निवाशी हैं दलित आदबाशी पिछड़ी दलितों की उपर आपने पहले देखा होगा कि बीजेपी के कारकरता बीजेपी के नेता दलितों के उपर पेशाप की दलितों को परिशान किया जा रहा है आदवाशियों की जमीन सीनी जा रही है गरीब होता जा रहा है देखी यह अब कितना भरष्टाचार हो रहा है यहां जो मद्य प्रदेश में अभी जितनी जे सत्ता बीजेपी की सत्ता है सत्ता में बैठे हुए मंत्री और मंत्री के अंडर में जो बिभाग आते हैं उनमें 50-50-60-60% कमिशन ले रहे हैं इससे जनता परेशान है, आम आदमी परेशान है अब जनता ने मूल बना लिया है कि बीजेपी को इस मद्य प्रदेश से जड़ से उखाड़ना है गवाले की जनता जानती है, सिंदिया जी कॉंग्रेस में ही थे पहले और वो अचानक कहे चलेगे यह तो उनकोई पता है जनता बनलाब चाहती है, कॉंग्रेस को द्वारा लाना चाहती है, जनता गवाले की इस वार गवाले की जनता सिंदिया जी को सिंदिया को रवाना करने के विचार में है और अचे चुना हो रहा है, यह एक विकास बिनास के वो उसको हो रहा है कि मोदी बार बार पूरे प्रदेश में पूरे देश में गुंगुंगुं की बात को रहे हैं यह क्या रहते हैं जंदा की मुद्ध है फुरे बड़ा आज आम आदमी को बैंक में फारम बने नहीं आता पैसे कैसे निकालते इतना इंडिया नहीं हुआ अपना यह हमारी मौजूद्गी है ग्वालिर में और में आपको बता दे जैविलास पालिस जिसमें केंद्री मंत्री जोतरा दितिसंधि आपने परिवार के साथ रहते हैं य यहां पर हम मोती महल रोट पर एक संग्राले के पास है और यहां पर हम सिंधिया के महल के आसपास की जनता से जानेंगे कि जनता का मूड मध्यप्रदेश के विधानसभा चुनाव और गौालियर चंबल की राजनीती को लेकर क्या है तो आईए लोगों से बात करेंगे और ब बीजेपी की सत्ता और जनता के बीच में हैं क्योंकि जनता मद्यप्रदेश की जनता तरस्त है यहां रहने वाले जो लोग हैं यहां के जो निवाशी हैं दलित आदवाशी पिछड़े दलितों की उपर आपने पहले देखा होगा कि बीजेपी के कारकरता बीजेपी के ने गरीब होता जा रहा है देखिए अब कितना भ्रष्टाचार हो रहा है यहां जो मद्य प्रदेश में अभी जितनी जे सत्ता बीजेपी की सत्ता है सत्ता में बैठे हुए मंत्री और मंत्री के अंडर में जो विभाग आते हैं उनमें 50-50-60% कमिशन ले रहे हैं इससे जनता प जड़ से उखाड़ना है क्योंकि यह 18 साल से अपनी ताना साही चला रहे हैं 18 साल से लोग परिशान है विरोजगारी इसकदर बढ़ गई है कि रोजगार नहीं है हमारे गवालियर में हमारे गवालियर चंबल संबाग में मालन पर एक इंडिस्ट्री एरिया हुआ करता था वो इंडिस्ट्री एरिये में साले 400 इनिट थी आई देखिए 50 इनिट चालू नहीं है यहां का जो मजदूर है यहां का जो आदमी है वो धंदा करने कहां जाए वो रोजगार करने कहां जाए और जो प्राइबेट दुकाने थी प्राइबेट जो कार खाने थे वो शारे ब शार महंगाई लोगों को मुद्दा लग रहा है और कह रहे हैं जनता जो हैं वो बदलाव चाहती है आपको क्या लग रहा ह 25 केंदरि मंतरी हैं यहां से आते हैं लुब कुछी कदमों पर महल भी है कितना सिंधिया के केंदर में जाने का फाइदा मिला गवालियर की जनता को और पूरा जो प्रक्रण 2020 में हुआ वो कितना असर डालेगा यह 23 के चुनाव देखिए गवालियर की जनता जानती है सिंधिया जी कॉंग्रेस में थे पहले और वह अचानक कैसे चले यह तो उनकोई पता है लेकर जनता बदलाब चाहत यह जनता गवालियर की क्यों ऐसा इसलिए कि 18 साल बहुत होगे 18 साल में बीजीपी ने कुछ कामी नहीं किया है तो गरीब जनता परेशान है बड़े लेवल पर काम हुई है छोटे लेवल पर कोई सुनता नहीं है और यह तो सत्ता में बदलाब जनता को लाना जरूरी है अ और भी लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनसे भी जानेंगे सर आपको क्या लग रहा है कि क्या वजह यहां पर जिस तरह के सभी लोग बात कर रहे हैं कि महंगाई प्रस्टाचार कि तमाम मुद्देग वालियर में दिख रहे हैं और 2020 में जो हुआ उसका भी कितना असर आपको दिख रहा है इस चुनाव में 2018 के चुनाव में जनता पहले ही अपना जनादेश कंग्रेस को दे चुकी थी परन्तु संदिया जी के बदलाव होने से जनता ने बिल्कुल बोट जो जनता का बोट बेक दिया बीजेपी को वह पूरीता से गलत किया इस वार ग्वाले से प्र देश में पूरे देश में गुंगुं कि एक ही बात के रहें कि मैं गरीब का बेटा हूं मैं चाय बाला बेचने वाला हूं और मैं चाय बेचने वाले वाला यूँ और अगर मोदी को काली पकी इस प्रकार के जिए मुद्धे बना के चलना है जिए बिल्कुल बिप्रीद है और यह पूरी तरह से द्वारा से इस्टेंडिये कंपनी के हातों में बेचने के विचार में और यहां से जिस दिन भी कांग्रेस की गवर्मेंट सेंट्र लगों में है एक और सर हैं उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे यह आप कितने बज़ेश से शुरू करते हैं लगाना साड़े बार एक वे से लेकि 8 बज़े तक लगाते हैं किसी अभी दो मेने पहले यहां पर दुकाने थी हमारी है तो इन लोगों ने बिजलीगर का 112 क्र कर दिया आप यह पुटवाट पर लगा रहे हैं हमने मंत्री जी से भी आवे दिया था उन्होंने नजर अंदाज कर दिया शेकरवार साब को दिया उनने नरे नाज कर दिया बोले वो सरकाई जगे जब कि 30-25 साल से लिखाना लीकर देते हम अब बेरोजगार होगे एक तरस कर दिया उसने उसके बार गवालियर की जनता का कम सखम 25-30 करोड रुपया लेना है सारा इंडिया उसमें मेरा भी पैसा बसाए हम इसारी ने वादे किये थे के वह पांच जार करोड रुपय लाए हम और आम जनता का जो खून पसीने का पैसा है वो देंगे अब वो उसके सब करवा लिए दो मेने हो गए उसके बार कोटल आये कुछ कमियां पाई गई लेकिन पैसा नहीं मिला हमको हमारे खुन पसीने का हम तो यह केवल रखम ही रखम मिल जाए पचार जार पर जमाएं अगर पुरा ब्याइज लगांगे तो डाई लाग रुपय होते हैं यहां क मुद्धाय पूरी ओल इंडिया में बेरोजगारी का जब यह आनलाइन वालों को इनको पड़े लेखो लोगों को जादा सेप्टी देदी आज आम आदमी को बैंक में फारम बने नहीं आता पैसे कैसे निकालते हैं इतना डिटल इंडिया नहीं हुआ अपना यह अमेरिका इस बात करेंगे और उनसे जानते हैं कि क्या कुछ इस बार लग रहा है चुनाव में अब बताएं थोड़ा क्या लग रहा है इस बार क्या क्या लग रहा है चलिए ठीक है मेडम अभी काटे की टक्कर है बीजेपी और कॉंग्रेस के अंदर कॉंग्रेस की लहर तो चल रही है पर बीजेपी की भी कुछ अच्छी नीतियां जैसे लाली वेहना यूजना ये काम कर रही है और बरावर की टक्कर है मेरी नजर में मेहल करीब ही है और ग्वालियर चंबल की राजनीती मेहल से अच्छूती नहीं है कितना फाइदा आपको लगता है मेहल का होने का केंद्र में और ग्वालियर में ग्वालियर की जनता को मिला है क्या मेल से पाइदा तो मिलेगा क्यांकि उन्होंने मेलने ग्वालियन में जो किछ है वो सिंधिया जी की देन है अच्छा काम किया है उसका पाइदा मिलेगा लोगों को और वो मदद भी कर रहे हैं जान से तो उम्मीद तो है सीटें बढ़ने की बीजेपी की कॉंग्रिस कहती है आरोप भी लगाती है कभी कभी जो है मजाग भी उडाती है कि सिंधिया जी जैसे कॉंग्रिस में थी अब वैसे बीजेपी में नहीं रहें कॉंग्रिस में महराज थे सीधी में जो है बीजेपी में जाकर अब भाई सहाब हो गए हैं तो क्या आपको लगता है बदलाव आया है सिंध्या में बदलाव तो ऐसा कुछ ज्यादा नहीं आया जे तो दल बदलाव नेता तो सब लोग हो रहे हैं इस इंद्या जी अकिले नह इसे बीजेपी मजबूत होई है सिंध्या जी ने जितनी योजना हैं यहां पर गौलियर ले कर आये हैं ऐसा कोई राष्ट पती प्रदानमंति से लेकर आज तक कोई नहीं आया जिसको महराज लेकर आये महराज के प्रयास से यहां पर सीटें भी बीजेपी की बढ़ेंगी और ग्वालियर का विकास भी हो रहा है और दिख भी रहा है तो सीटे बढ़ेंगे आपको लग रहा है मेरे इसाब से तो जिस जंक से महराज अवाई अड़े के लिए लेके आएं एडिलेड रूड लेके आएं तो इन सारी चीज़ों से जंता पर प्रवाव पढ़ रहा है और मेरे इसाब से सीटे बढ़ना चाहिए दोनों टाइप के रियाक्शन जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं लोग ये भी कह रहे हैं कि सीटे भी बढ़ेंगी और भी लोग हैं उनसे बात करेंगे एक सर हैं उनसे बात करतें सर क्या लग रहा है ग्वालियर में इस बार चुनाव में क्या होगा चुनाव तो पता नहीं क्या होगा जनता किस को पसंद कर रहे हैं यह बीजेपी है कॉंग्रेस है कह नहीं सकते काटे की ठका रहे हैं 2018 जैसा कुछ होगा या 2020 जैसा हो जाएगा 2018 जैसा भी होना चाहिए क्यों ऐसा अब लग रहा है ऐसे महौल बनना है पिछली बार भी साथ सीटे आई तीस चैत्र से अने अपकी बार देखते हैं कितनी आती है एक और सरे उनसे भी जानेंगे आपको क्या लग रहा है विधान सभा चुनाव में ग्वालियर में क्या होगा इस वार फर्वरतन तो होना चाहिए और होने के पूरे-पूरे चांसे जहें जनता का फर्वरतन करने का मूंड भी है क्योंकि बीजेबी उतना नहीं है इनके कोई प्लानिंग नहीं है एक काम कुछ आरबार करते हैं केवल बिकास नेताओं का हो रहे हैं ना कि किसी आम पब्लिक का हो रहे हैं जैसे तान से रोड देखी आप अच्छा वाला रोड खोद दिया जो तीन कड़ों का काम था वह आ लोगों का निकल कर आ रहा है और मिला जुला रिस्पॉंस ऐसे कुछ नाराजगी है तो वहीं कुछ जो है हैं वह कह रहे हैं कि वीजेपी इस बार सत्ता में वापसी करेगी हाला कि आपको बता दे कि 2018 में ग्वालियर शेत्र की अगर बात करें तो कॉंग्रेस बढ़त में थी लेकिन 2020 में जिस तरीके से उपचुना हुए तब बीजेपी कॉंग्रेस यहां पर बराबर आ गए लेकिन अब देखना होगा कि 2023 में ग्वालियर की जनता किसको चुनती है कामरा परसन दीक्षा के साथ ग्वालियर से एंपी तक के लिए अकांग शुठा को